एक दूजे के हुए katrina kaif और vicky kaushal. नौ दिसंबर की शाम को vicky kaushal और katrina kaif सात फेरे लेकर एक नए गृहस्थ जीवन में प्रवेश कर गए हैं। वहीं रॉयल अंदाज में शादी करने के बाद bollywood की सबसे एडोरेबल जोड़ी vicky kaushal और katrina kaif अब हनीमून के लिए रवाना होंगे। हाल ही में कैट और विकी की एक वीडियो सामने आई है, जिसमें दोनों ब्लू कलर के हेलीकॉप्टर से जयपुर से निकलते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि वीडियो में दोनों में से किसी का भी चेहरा साफ नहीं नजर आ रहा है। चॉपर की तरफ जा रही कैटरीना ने हल्के पीले रंग का प्रिंटेड सलवार सूट पहन रखा है। उनके बाल खुले नजर आ रहे हैं। वहीं एक लाल छाता लिए एक शख्स नजर आ रहा है। कहा जा रहा है कि ये vicky kaushal हैं। अब रिपोर्ट्स की माने तो दोनों मुंबई के लिए रवाना हुए हैं। शादी के बाद दुल्हन katrina kaif पहले अपने ससुराल नहीं जाएंगी। खबरें हैं कि मुंबई एयरपोर्ट से सीधे ये कपल हनीमून के लिए मालदीव्स रवाना होंगे। सात सौ साल पुराने किले में सात फेरे लेने के बाद कैटरीना और vicky kaushal ने मालदीव्स जैसे खूबसूरत जगह को अपने हनीमून के लिए चुना है। यहां पर ये कपल कब तक रहेंगे, फिलहाल इसकी जानकारी सामने नहीं आई है। katrina kaif और vicky kaushal की शादी को लेकर पिछले काफी समय से बज़ बना हुआ था। ऐसे में जैसे ही कपल ने अपने अपने Social Media पर अपनी रॉयल शादी की तस्वीरें शेयर की तो ये तस्वीरें आग की तरह Social Media पर वायरल हो गईं। हालांकि katrina kaif और vicky kaushal ने शादी से पहले काफी माहौल बनाया था। दोनों ने अपनी शादी के दौरान की फोटो और वीडियोस लेने की मनाही रखी थी। ऐसे में फैंस दोनों की शादी और उससे जुड़ी रस्मों को देखने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। लेकिन कैट और विकी ने अपने फैंस को ज्यादा इंतजार भी नहीं करवाया और शादी के चंद घंटों बाद ही तस्वीरें शेयर कर दी। इन तस्वीरों में कपल का रॉयल लुक देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि ये शादी वाकई बेहद शाही अंदाज में हुई है। katrina kaif ने अपनी शादी पर लाल कलर का खूबसूरत लहंगा पहना हुआ था। इसके साथ माथा पट्टी, टीका, चोकर और नेक पीस समेत उन्होंने सोलह श्रृंगार कर रखे थे। वो दुल्हन के लिबास में बेहद ही खूबसूरत लग रही थीं। वहीं उनके दूल्हे vicky kaushal off white sherwani में किसी राजकुमार से कम नहीं लग रहे थे। कैटरीना का रॉयल अंदाज में सात फेरे लेने का सपना सच हो गया है। महारानी की तरह एक्ट्रेस ने विकी का हाथ थामा। दोनों बेहद ही खुश नजर आ रहे थे। जानकारी की माने तो शादी के बाद कपल ने ग्रैंड रिसेप्शन पार्टी दी, जिसमें शाही भोजन परोसा गया। बता दें कि कैटरीना और विकी की शादी का फंक्शन सात दिसंबर से शुरू हुआ था। मेहंदी और हल्दी सेरेमनी के बाद दोनों की शादी नौ दिसंबर को परिवार और करीबी दोस्तों की मौजूदगी में हुई।